ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम यानी G H M C election result चुनाव में शानदार प्रदर्शन को बीजेपी ने नैतिक जीत बताया है। पार्टी की ओर से कहा गया है कि वह तेलंगाना में सत्ता संभाल रही टी आर एस की एकमात्र विकल्प के रूप में उभरी है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने नतीजों को पार्टी के लिए ऐतिहासिक बताया है। उन्होंने दावा किया कि यह दिखाता है कि देश केवल विकास के एजेंडे का समर्थन करता है। इस चुनाव में बीजेपी ने अड़तालीस सीटों पर जीत दर्ज की है और दूसरे नंबर की पार्टी बन गई है। टी आर एस को पचपन सीटों पर जीत मिली है। वहीं ओवैसी की पार्टी ए I am I am ने चौवालीस सीटें अपने नाम की है। बीजेपी अध्यक्ष ने कहा कि चुनाव नतीजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विकास और प्रशासन के मॉडल को मिला समर्थन दर्शाते हैं। हैदराबाद के लोगों ने स्पष्ट कर दिया कि दो हज़ार तेईस में होने वाले तेलंगाना विधानसभा चुनाव के नतीजे क्या होंगे। मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि तेलंगाना के लोगों ने भ्रष्ट के सी आर सरकार को अलविदा कहने का फैसला किया है। बीजेपी अध्यक्ष JP Nadda ने कहा कि जब चुनाव चल रहे थे तो मुझे उलाहना दी गई थी कि गली के चुनाव में बीजेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष आया है। उस समय भी हमने कहा था कि यह एक तरीके से हैदराबाद की जनता का निरादर है। उन्होंने बीजेपी की शानदार जीत पर हैदराबाद की जनता को धन्यवाद दिया। यान न्यूज नेटवर्क के लिए गोविंद कुमार की रिपोर्ट, नई दिल्ली।
आज जो ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव के नतीजे आए हैं, वह एक बात स्पष्ट करते हैं कि हैदराबाद की जनता ने भी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, भारत के प्रधानमंत्री जी की विकास यात्रा पर मुहर लगाई है। हम जानते हैं कि लद्दाख से लेकर के कर्नाटक तक और तेलंगाना के दुबाका से लेकर के और गुजरात से लेकर के मणिपुर तक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, सब जगह भारतीय जनता पार्टी का कमल खिला है। और अभी बिहार के चुनाव हुए, उसमें भी कमल खिला है। यह इस बात को बताता है कि भारत की जनता ने और हैदराबाद की जनता ने मोदी जी के विकासवाद पर मुहर लगाई है। मैं हैदराबाद की जनता का धन्यवाद देता हूं। मैं उसके साथ साथ हैदराबाद की जनता के साथ साथ हमारे तेलंगाना और हैदराबाद के कार्यकर्ताओं को बधाई देता हूं कि उन्होंने अथक प्रयास करके एक शानदार नतीजे, एक शानदार रिजल्ट भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में लाए हैं। मैं यह भी कहना चाहता हूं कि संजय बंडी जी हमारे अध्यक्ष और उनके नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने बहुत काम किया, उनको बधाई और पुनः हैदराबाद की जनता को बधाई। हैदराबाद में सारे तेलंगाना के लोग रहते हैं और इसलिए सारे तेलंगाना के लोगों ने ही एक इस चुनाव के माध्यम से आने वाले तेलंगाना चुनाव के नतीजों के बारे में स्पष्ट किया है। मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि तेलंगाना की जनता ने भ्रष्ट के सी आर की सरकार और टी आर एस की सरकार को अलविदा कहने का समय आ गया है और वो कहना चाह रही है, ये नतीजे बता रहे हैं। आने वाला विधानसभा का चुनाव वह भी कमल खिलेगा और मोदी जी के विकासवाद को मुहर लगाने के लिए तेलंगाना की जनता भी आतुर है।